Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hope so you all are fine. Open up your books, New Oxford Primary Science for level 3, page number 3. हमने अपने बच्चों चैप्टर स्टार्ट किया था ह्यूमन बॉडी हमने कहा ह्यूमन बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स हैं एंड सिस्टम्स हैं, ठीक है? और उनको कौन कंट्रोल करता है? ब्रेन फिर हमने पढ़ा सेंस ऑर्गन्स सेंस ऑर्गन जो हैं, वो हमें अपनी वर्ल्ड के बारे में अवेयर रखते हैं, ठीक है? वो हमें डेंजर से सेव करते हैं। हमने दो sense organ eyes and ears को डिस्कस किया था। आज हम बाकी रिमेनिंग जो थ्री हैं, उनको करेंगे nose tongue and skin nose अब मैं रीड आउट करूँगी, फिर मैं इसकी आपको समझाऊँगी, ठीक है? एक्सप्लेन करूँगी। Many things gives off smell scent and odour देखें, हमें बहुत सारी, हमारे पास आसपास बहुत सारी चीज़ होती है किसी की खुशबू अच्छी होती है, किसी की बुरी होती है, ठीक है? किसी की जस्ट नॉर्मल होती है है ना? तो ये कह रहे हैं कि हमें, हमारी जो हमारे पास जो चीज़ें हैं, वो हमें खुशबू देते हैं और बदबू भी होती है, उनकी स्मेल भी होती है, ठीक है? The smells travel through the air वो जो हमारे पास स्मेल्स आती हैं मतलब वो जो खुशबू है, वो या बदबू है, जो भी है, वो हमारे पास एयर में ट्रेवल कर रही होती है मतलब एयर में प्रेजेंट होती है, ठीक है? The nerves in the nose receive the smells the brain tell us if the smells are present or not ठीक है? हमने कहा जो सेंस ऑर्गन्स हैं, वो जो है ब्रेन तक मैसेज लेकर जाती है। ब्रेन तक मैसेज कौन लेके जाता है? नर्व्स ठीक है? अब जो नोज़ में नर्व्स मौजूद हैं, वो हम जब स्मेल करते हैं, वो नर्व्स स्मेल को लेकर ब्रेन तक जाते हैं। फिर हमें ब्रेन बताता है कि वो जो स्मेल हमने की, जो स्मेल हमें आई, वो प्रेजेंट है या प्लेज सॉरी प्लेजेंट मतलब खुशगवार है, वो अच्छी है या बुरी, ठीक है? नेक्स्ट हमारे पास क्या है? Tongue tongue help us to taste things the thing is the tongue is देखिए नोज़ से हम स्मेल करते हैं तो टंग से हम क्या करते हैं? टेस्ट ठीक है? टंग जो है वो हमें टेस्ट करने में मदद देता है, ठीक है? Tongue is covered with the tiny pores which taste different things कहते हैं अब हमारे जो ज़ुबान है ना, इसमें छोटे छोटे सुराख होते हैं डिफरेंट जो कि हमें चीज़ें के बारे टेस्ट के बारे में बताते हैं। We can tell if something is sweet हम हम बता सकते हैं ज़ुबान की वजह से हम बता सकते हैं कि कोई चीज़ मीठी है स्वीट है सोर है, खट्टी है बिटर है तुर्श है सॉल्टी है, नमकीन है या हॉट है या गर्म है, ठीक है? ये मैं आपको साथ मीनिंग बता रही हूँ। स्वीट मीठा, सोर, खट्टा, बिटर, कड़वा, साल्टी, नमकीन, हॉट, गर्म, ठीक है? The tongue also help us also help us to talk अब ज़ुबान तो एक तो हमें जायकों के बारे में बताती है, टेस्ट के बारे में, और साथ हमें किसके बारे में बताती है, हमें हेल्प करती है बोलने में, ठीक है?
अब नेक्स्ट क्या है? स्किन। स्किन का काम क्या है बच्चों? टच। स्किन का सेंस क्या है? Touch. The skin help us to feel. हम जब फील करते हैं चीज़ें, हम स्किन की वजह से करते हैं। Just under the surface of the skin are the ends of nerves. जिस तरह हमारे बाकी सेंस ऑर्गन में नर्व्स हैं, इसी तरह इसमें भी नर्व्स हैं, ठीक है। When we touch something the nerve ending a message send a message to a brain, ठीक है। जिस तरह बाकी चीज़ें, बाकी सेंस ऑर्गन्स थे, इसी तरह स्किन में भी ऐसे होता है। जब हमें कोई चीज़ टच होती है तो हमारे नर्व्स एंडिंग जो हमारी स्किन में मौजूद हैं वो ब्रेन के पास मैसेज लेकर आ जाते हैं। वी कैन, और फिर हमें ब्रेन बताता है कि वो जो चीज़ है वो गर्म है, ठंडी है, कैसी है, चुभ रही है आपको, दर्द हो रहा है, क्या भी प्रेशर भी, ये सारा हमें ब्रेन बताते हैं। स्किन जो है मैसेज देती है ब्रेन को, फिर ब्रेन हमें बताता है, ठीक है। We can tell if something is hot और सॉफ्ट, ठीक है। हाँ, ये एक लाइन में अच्छे मिस होगी। We can feel heat, cold, pressure and pain. We can feel it if something is hot और सॉफ्ट। हम बता सकते हैं कोई चीज़ गर्म है, ठंडी है, दर्द हो रहा है, हमें प्रेशर हमारे स्किन पे दबाव आ रहा है जिस्म पे, या कोई चीज़ गर्म है या सख्त है, ठीक है बच्चों। फाइव सेंस ऑर्गन है eyes, ears, nose, tongue and skin. Eyes का सेंस है see, eyes see, nose smell, ears hear, tongue taste, skin touch, ठीक है बच्चों। अब हम कॉन्सेप्ट चेक करते हैं। अब ये आपसे पूछ रहे हैं which organs which would be involve in sensing these changes. हमने कहा कि हमारे इर्द गिर्द जो चेंज होता है, जो कुछ भी होता है, हमारे सेंस ऑर्गन बताते हैं। अब यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शंस हैं। अब हमें बताएं, हम देखते हैं कि इन जो ये जो तीन चेंज आती हैं हमें कौन से सेंस ऑर्गन बताता है, ठीक है। While you are sleeping there is a sudden change in temperature. कहते हैं आप सो रहे हो और अचानक टेम्परेचर में चेंज आ जाए तो आपको कौन सा सेंस ऑर्गन बताएगा? आइज़ बताएंगी? नहीं, स्किन, क्योंकि स्किन का काम है फील करना, ठीक है। टेम्परेचर हमने कहा कोल्ड और हॉट हमें कौन बताता है? स्किन, ठीक है। While searching in a bag for a book a pin pricks your finger. कहते हैं आप अपनी बैग में कुछ बुक ढूंढ रहे हो और आपकी उंगली में पिन जो है वो चुभ जाती है, तो आपको कौन बताएगा? फील कौन करता है? स्किन, ठीक है, स्किन बताएगी। While you are in your bedroom someone comes to the front of the house. कहते हैं आपको अपने बेडरूम में हो, आपको आपके दरवाजे की, जो घर का दरवाज़ा है उसके बाहर कोई आ जाता है, आपको कैसे पता चलता है? आपकी ईयर से, और या तो आप उसको देखोगे या फिर वो घंटी बजाएगा, ठीक है। आपकी ईयर्स एंड आईज़ यूज़ होंगे, ठीक है बच्चों। तो आपको ये कॉन्सेप्ट चेक करने के लिए था। नेक्स्ट जो राइटिंग वाला है ये हम इंशाल्लाह फिर करेंगे नेक्स्ट क्लास में। फ़िलहाल आप इसको इनके मीनिंग्स देख लें, ठीक है। ये वर्ड्स मीनिंग मैंने इसी पैराग्राफ में उठाए हुए। स्मेल बू, सेंट खुशबू, ऑर्डर बदबू, रिसीव लेना या हासिल करना, कवर्ड ढका हुआ, पोर्स सुराख, स्वीट मीठा, प्लेजेंट खुशगवार यानी कि अच्छा, खट्टा सॉरी सोर खट्टा, बिटर कड़वा, साल्टी नमकीन, सरफेस सतह, प्रेशर दबाव, पेन दर्द, ठीक है बच्चों। ये आपने अपनी कॉपीज़ में लिखना है, ठीक है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।